नंबर एक, जिन औरतों का पेट ज़्यादा बढ़ रहा हो तो लहसुन के रस से पेट पर मालिश करें, इससे बढ़ता हुआ पेट कम होने लगेगा। नंबर दो, ज़्यादा से ज़्यादा खाना लोहे की कढ़ाई में बनाएँ, इससे शरीर में आयरन की कमी नहीं होगी। नंबर तीन, जिन लोगों के सिर पर बाल कम हों, वो रात को सोने से पहले चने की दाल का पानी सर पर लगाएँ, इससे धीरे धीरे नए बाल उगने शुरू हो जाएँगे। नंबर चार, सुबह का नाश्ता पेट भरकर करें, दोपहर का भोजन सुबह के खाने से हल्का करें और रात का खाना भूख से कम करें। यह स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होता है। नंबर पाँच, सप्ताह में एक बार अपने शरीर की 15-20 मिनट तक गुनगुने तेल से मालिश करें। नंबर छः, खाना खाने के तुरंत बाद नहाना शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। नंबर सात, जामुन खांसी को भी ठीक कर सकता है। अच्छे पके हुए जामुन पर काला नमक मिलाकर खाने से खांसी में जल्दी आराम मिल जाता है। नंबर आठ, कभी भी चाय के ऊपर से पानी नहीं पीना चाहिए, इससे शरीर को बहुत नुकसान पहुँच सकते हैं। नंबर नौ, केले को कभी भी खाली पेट नहीं खाना चाहिए। खाली पेट केला खाने से शरीर में मैग्नीशियम की मात्रा बढ़ती है, जिसकी वजह से शरीर में कैल्शियम और मैग्नीशियम की मात्रा में संतुलन नहीं बनता। नंबर दस, किडनी स्टोन से दूर रहने के लिए नियमित रूप से तरबूज का सेवन ज़रूर करें। नंबर ग्यारह, यदि सांस फूलने की समस्या है तो दही की कढ़ी में थोड़ा सा देसी घी मिलाकर खाएँ, इससे बहुत आराम मिलता है। नंबर बारह, दोपहर के खाने के बाद थोड़ी देर के लिए बाईं करवट लेटकर आराम ज़रूर करें। नंबर तेरह, रात को ज़्यादा पानी नहीं पीना चाहिए, इससे ताकत में कमी आती है और रात में बार-बार पेशाब की भी दिक्कत हो सकती है। नंबर चौदह, अगर गर्मी की वजह से बुखार आ गया हो तो लौकी को पीसकर दोनों पैरों के तलवों पर मालिश करने से बुखार उतर जाता है। नंबर पंद्रह, रोज़ाना रात को सोने से पहले दांतों को साफ करके सोने से दांत हमेशा मजबूत और साफ रहते हैं। नंबर सोलह, भोजन का समय निश्चित करें, इससे पेट ठीक रहेगा। भोजन के बीच बात ना करें, भोजन ज़्यादा पोषण देगा। नंबर सत्रह, सुबह के नाश्ते में गाय का बना ताज़ा दही लें, इससे आपका पेट ठीक रहेगा। नंबर अट्ठारह, साबुन की जगह चेहरे को दही में बेसन मिलाकर धोएं, इससे आपके चेहरे का रंग साफ होता है। इसे पाँच मिनट लगाकर चेहरे को धो लें। साबुन और फेस वॉश हमारी त्वचा को रूखा और बेजान कर देता है, जिससे स्किन पर झुर्रियाँ जल्दी पड़ जाती हैं। नंबर उन्नीस, प्याज के रस को नारियल के तेल में मिलाकर बालों को धोने से एक घंटा पहले लगा लें। ऐसा करने से बालों का झड़ना बंद हो जाता है और बाल लंबे, घने और मुलायम हो जाते हैं। नंबर 20 अगर धूप में ज़्यादा रहने की वजह से आपके चेहरे का रंग सांवला पड़ गया हो तो अंगूर का रस चेहरे पर लगाएँ, इससे चेहरे का रंग पहले जैसा हो जाएगा। नंबर 21 खाना खाने के बाद एक बड़ी इलायची खाने से खाना जल्दी हजम हो जाता है। नंबर 22 ज़्यादा सूर्य की रोशनी से बचें, इससे त्वचा बेजान हो जाती है और उसमें काले दाग हो जाते हैं। अगर धूप में जाना है तो अपने चेहरे को ढककर जाना चाहिए। नंबर तेईस, दस मिनट के लिए दही को चेहरे पर लगाकर छोड़ दें और उसके बाद हल्के हाथों से रगड़कर हटा दें। इससे आपके चेहरे पर कितना भी मैल और डेड स्किन होगी, वह सब इसी के साथ बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। नंबर चौबीस, अगर जोड़ों का दर्द है तो अदरक का रस लगाएँ, इससे जोड़ों के दर्द में फ़ायदा मिलेगा। नंबर पच्चीस, जब भी आप बाहर से आएँ तो कभी भी आते ही अपने हाथ पैर या मुँह नहीं धोना चाहिए। नंबर छब्बीस, आंवले का मुरब्बा खाने से कभी भी शरीर में विटामिन सी की कमी नहीं होगी। नंबर सत्ताईस, केले के छिलकों को कभी फेंकना नहीं चाहिए, इसे आपको अपने चेहरे पर मल लेना चाहिए, इससे चेहरा निखर जाएगा। नंबर अट्ठाईस, पुदीने के रस में मिश्री मिलाकर पीने से औरतों में पीरियड संबंधी परेशानी नहीं होती। नंबर उनतीस, यदि आपकी हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती है तो समझ जाना चाहिए कि आप में कैल्शियम की कमी है। नंबर तीस, ज़्यादा नमक खाने से हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हो सकती है, इसलिए ध्यान रखें कि कभी भी सब्जी में ऊपर से नमक ना डालें। ऊपर से नमक डालना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। नंबर इकतीस, यदि आप मटर पनीर की सब्जी बना रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा दूध मिला दें, सब्जी का स्वाद और बढ़ जाएगा। नंबर बत्तीस, हाथों से कपड़े धोने से डिप्रेशन कम होता है। नंबर तैंतीस, यदि कम सुनाई देने की समस्या है तो उंगली पर नारियल तेल लगाकर कान में लगा लें। ऐसा करने से कम सुनाई देने की समस्या जल्द ही दूर हो जाएगी। नंबर चौंतीस, रोजाना एक सेब खा लेने से इंसान बहुत सी बीमारियों से बचा रहता है। नंबर पैंतीस, नाशपाती खाने से आपके अंदर ताकत आना शुरू हो जाती है। गर्भावस्था में नाशपाती खाना बहुत ही लाभदायक होता है। नंबर छत्तीस, गले की खराश को दूर करने के लिए दो से तीन तुलसी के पत्तों को पानी में उबाल लें और उससे गरारे करें। कुछ ही समय में गले की खराश में आराम मिल जाएगा। नंबर सैंतीस, जिस जगह से घर में कीड़े या चींटियां निकल रही हैं तो वहां खजूर की गुठली रख दें, कीड़े चींटियां निकलनी बंद हो जाएंगी। नंबर अड़तीस, रोज़ाना सुबह खाली पेट तीन से चार काजू खाकर ऊपर से थोड़ा सा शहद चाटने से याददाश्त बढ़ती है और दिमाग की कमजोरी दूर होती है। नंबर उनतालीस, दो चम्मच शहद को एक कप पानी में डालकर सुबह शाम पीने से पुराना नज़ला बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। नंबर चालीस, कच्चा प्याज खाने से रक्तचाप नियंत्रित रहता है और नसों की ब्लॉकेज खुलने लगती है। नंबर इकतालीस, चुकंदर का रस पीने से आपका रंग कभी भी काला नहीं पड़ेगा और चेहरा हमेशा चमकदार बना रहेगा। नंबर बयालीस, रात की रोशनी के लिए हमेशा सफ़ेद बल्ब का इस्तेमाल करें। दूसरे रंग के बल्ब आपकी नज़र को कमज़ोर कर सकते हैं। नंबर तैंतालीस, गेहूं के आटे को बिना छाने ही रोटियां बनाएं, यह स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा रहता है। नंबर चवालीस, हमेशा फास्ट फूड और पैकेट फूड खाने से बचना चाहिए, यह हृदय के लिए नुकसानदायक होते हैं।